Hello guys, good morning all. Again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. Guys आज की वीडियो में हम गाइडलाइंस देखेंगे रिलेटेड टू चैप्टर HIV और aids. ठीक है, ये हमारी जो गाइडलाइंस रहने वाली हैं वो chapter वन की रहेंगी। ठीक है, आज की वीडियो में हम इसी की सारी गाइडलाइंस को डिस्कस करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस हैं रिलेटेड टू this chapter. ठीक है, और गाइज मेरा रिक्वेस्ट यही है कि आप मेरा पूरा वीडियो देखिएगा। दूसरी चीज़ ये है, if you need any data और मॉक्स और anything related to cpcexam, you can contact me at my Gmail I D so that I can provide you further. ठीक है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपको डाटा प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है गाइज, तो अभी हम देखेंगे हमारा जो chapter वन है HIV और aids, उससे रिलेटेड गाइडलाइंस। ठीक है, तो मैं आज आपको सारा कुछ बताने वाला हूँ, क्या इंपॉर्टेंट है, आप कैसे क्या चीज़ करोगे। ठीक है गाइज, तो without doing any further delay let's get started. देखो, जो हमारा चैप्टर है I C D one में HIV और aids, उसकी जो कुछ गाइडलाइंस हैं वो तकरीबन आठ दस गाइडलाइन हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। आज हम वही सारी गाइडलाइंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखो सबसे पहली गाइडलाइंस है कोड बी ट्वेंटी को लेके। ठीक है, वो गाइडलाइन क्या कहती है, वो गाइडलाइन कहती है कि जो हमारा बी ट्वेंटी जो कोड है वो किसके लिए आता है, वो आता है हमारा aids के लिए। ठीक है, और हमें ये पता होना चाहिए ये वाला कोड हम कब कोड करेंगे। ये वाला कोड हम जब कोड करते हैं गाइज, जब हमारा एच आई वी वायरस एक्टिवेट होता है बॉडी में। ठीक है, और वो क्या करता है, सब एबनॉर्मेलिटी करता है, मतलब कि कुछ दिक्कत करेगा बॉडी में जब भी हम इस कोड को कोड करेंगे। ठीक है, और जो हमारा जेड ट्वेंटी वन कोड है वो हमारा किसके लिए आता है, वो आता है स्टेटस के लिए एच आई वी के। ठीक है, अब इस कोड को हम कब कोड करते हैं, इस कोड को हम जब कोड करेंगे जब हमारे बॉडी में एच आई वी वायरस present तो होगा बट वो कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं करेगा, तो at that time we have to code Z twenty one वाला कोड। ठीक है गाइस, तो समझ में आ गया वी ट्वेंटी कब कोड करेंगे और जेड ट्वेंटी वन कब कोड करेंगे। ठीक है, जब वायरस प्रेजेंट होगा और कुछ एबनॉर्मेलिटी करेगा at the time B twenty हम कोड करेंगे। जब वायरस प्रेजेंट होगा और कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं करेगा तो उस टाइम पे हम जेड ट्वेंटी वन वाला कोड कोड करेंगे जो कि हमारा स्टेटस कोड है। ठीक है, ये पहली गाइडलाइन है, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, दूसरी चीज़ इसमें यह है गाइस कि जब तक हमारा फिजिशियन कंफर्म नहीं करेगा तो हम बी ट्वेंटी कोड नहीं करेंगे और ना ही जेड ट्वेंटी वन कोड करेंगे। ठीक है, इन कोड को हम सस्पेक्ट के लिए कभी भी कोड नहीं करते हैं या फिर प्रोबेबल कंडीशन के लिए, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगली जो गाइडलाइन है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, वो ये है कि अगर मान लो कोई भी पेशेंट है वो aids रिलेटेड कंडीशन से आया है, मतलब जो कि कंडीशन हो रही है वो aids से रिलेटेड है, तो उस टाइम पे हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले कोड करेंगे aids वाला, उसके बाद में कोड करेंगे जो सिम्टम के साथ में वो आया है। मतलब कि अगर मान लो किसी पेशेंट को aids है, aids से रिलेटेड कोई सिम्टम हो रहा है, ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या कोड करते हैं उस टाइम पे, हम सबसे पहले कोड करेंगे aids वाला कोड जो कि हमारा कौन सा है, बी ट्वेंटी। ठीक है, उसके बाद हम सिम्टम्स वाला कोड कोड करते हैं। ठीक है, अगली चीज़ इसमें गाइज वो है, अगर patient unrelated condition to AIDS आया है तो उस टाइम पे हम क्या कोड करते हैं, उस टाइम पे हम क्या कोड करेंगे गाइज, जो अनरिलेटेड कंडीशन है उसको पहले कोड करेंगे और जो aids कंडीशन है उसको हम बाद में कोड करेंगे। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ कि रिलेटेड कंडीशन कौन सी है और अनरिलेटेड कंडीशन कौन सी होती है। ठीक है, देखो गाइस, जो aids से रिलेटेड कंडीशंस होती हैं वो हमारी होती है dementia, cancer, pneumonia, sarcoma, candidiasis and thrush. अब मैं आपको बता देता हूँ इसको आप अप्लाई कैसे करोगे। जैसे एच I V related conditions तो मैंने आपको बताया, अगर मान लो पेशेंट एच I V के साथ में डिमेंशिया के साथ में आया, कैंसर के साथ में आया, निमोनिया के साथ में आया, तो उसमें हम सबसे पहले क्या कोड करते हैं, उसमें हम सबसे पहले कोड करेंगे एच I V वाला कोड, ठीक है, जो कि हमारा बी ट्वेंटी है। फिर हम करेंगे डिमेंशिया के साथ में, अगर डिमेंशिया के साथ में आया है, कैंसर के साथ में आया है तो हम कैंसर वाला कोड करेंगे, निमोनिया के साथ में आया है तो हम निमोनिया वाला कोड करेंगे, ठीक है। तो पहले हमने क्या किया, एच I V वाला कोड कोड किया, after that we have to code related condition, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि अनरिलेटेड कंडीशन कौन सी होती है एच I V की। देखो अनरिलेटेड कंडीशंस में हमारी आती हैं burn, fracture, hypertension, tonsillitis etcetera, ठीक है। ये सब हमारी क्या होती हैं, ये हमारी होती हैं unrelated condition related to H I V, ठीक है। ये वाली गाइडलाइन में हमें क्या करना पड़ता है, हमें सबसे पहले अनरिलेटेड कंडीशन को कोड करना पड़ता है, उसके बाद हम कोड करते हैं किसको, एच I V code को, जो कि हमारा होता है बी ट्वेंटी, ठीक है गाइस। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, विद एग्जाम्पल मैंने समझाया है और ये गाइडलाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। अगली जो चीज़ है गाइस वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसमें क्या है देखो गाइस, इसमें दे रखा है अगर हमने कभी पेशेंट को कोड किया है बी ट्वेंटी के साथ में, मतलब हम कभी पेशेंट को बी ट्वेंटी कोड के साथ में कोड कर देंगे तो हम कभी भी उसको जेड ट्वेंटी वन कोड के साथ में कभी भी कोड नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये जो वायरस है बॉडी में जीवन भर एक्टिव रहता है, ठीक है। तो इसीलिए हम इस कोड को कभी भी कोड नहीं करते जेड ट्वेंटी वन को। यहाँ पे कहने का मतलब आपको समझ में आया। देखो इस गाइडलाइन का कहने का मतलब ये है, कोई भी पेशेंट है अगर उसको एक बार एच I V हुआ है तो उसको आप कभी भी जेड ट्वेंटी वन वाला कोड कोड नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि एक बार अगर ये वायरस एक्टिवेट होता है तो जीवन भर ये बॉडी में रहता ही रहता है, ठीक है गाइस। तो इसीलिए we can not code Z twenty one वाला कोड, जो कि हमारा स्टेटस कोड होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर मान लो कोई भी इनकॉन्क्लूसिव रिजल्ट आता है, मतलब कंफर्म नहीं होता है, तो हम क्या कोड करते हैं, हम कोड करते हैं आर सेवेंटी फाइव वाला कोड, ठीक है गाइस। अगली चीज़ है गाइस वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है अगर मान लो पेशेंट किसी ओ सीरीज़ कोड के साथ में आया है तो हम सबसे पहले क्या कोड करते हैं, हम सबसे पहले ओ सीरीज़ कोड को कोड करेंगे, उसके बाद में हम बी ट्वेंटी या जेड ट्वेंटी वन वाला कोड करेंगे। समझ में आया? कहने का मतलब यह है गाइस, अगर मान लो पेशेंट किसी भी H I V related illness के साथ में आया है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो उस टाइम पे आप क्या करोगे, आप ओ सीरीज प्रेगनेंसी कोड को पहले कोड करोगे और H I V related illness code को बाद में कोड करोगे, चाहे वो बी ट्वेंटी हो चाहे वो जेड ट्वेंटी वन हो, ठीक है गाइस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लो aids प्रेगनेंसी के टाइम पे होता है, ठीक है, तो उस टाइम पे आप क्या कोड करोगे, आप प्रेगनेंसी कोड को पहले कोड करोगे, जो कि हमारा क्या है O ninety eight point seven one three B twenty, जिसमें हमारा बी ट्वेंटी क्या है, aids का कोड है, ठीक है। अगला है इसमें अगर H I V in pregnancy रहता है तो आप क्या कोड करोगे, आप प्रेगनेंसी कोड को पहले कोड करोगे, जो कि हमारा क्या है O ninety eight point seven one three, और फिर बाद में आप H I V code code करोगे, ठीक है गाइस, जो कि हमारा बी ट्वेंटी है। अगली चीज़ इसमें क्या है guys, patient is coming for a lab test then code Z eleven point four first if test is coming negative. देखो अगर पेशेंट लैब टेस्ट के लिए आया है और उसका टेस्ट नेगेटिव है तो आप सबसे पहले लैब टेस्ट जो है हमारा कोड Z eleven point four इसको आप सबसे पहले कोड करोगे। अगर मान लो फिजिशियन क्या कर रहा है, काउंसलिंग दे रहा है, तो आप क्या करोगे, काउंसलिंग कोड को कोड करोगे, जो कि हमारा क्या है Z seventy one point seven. ठीक है गाइस, समझ में आई बात। कहने का मतलब ये है कि अगर पेशेंट लैब टेस्ट के लिए आ रहा है और वो उसका लैब टेस्ट नेगेटिव आ रहा है तो उस टाइम पे आप क्या कोड करोगे, जेड इलेवन पॉइंट फोर। ठीक है, और अगर मान लो पेशेंट को फिजिशियन काउंसलिंग कर रहा है तो आप वहाँ पे कौन सा कोड दोगे, वहाँ पे दोगे जेड सेवेंटी वन पॉइंट सेवन वाला कोड। ठीक है गाइज, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। अब देखो अगली चीज़ है इसमें कुछ जो कि मैं आपको बता देता हूँ। अगर मान लो पेशेंट एसिम्टोमेटिक है एच आई वी पॉजिटिव के लिए, जो कि मैं पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ, उस टाइम पे हम क्या कोड करते हैं, जेड ट्वेंटी वन वाला कोड। ठीक है, अगर मान लो एनकाउंटर है एच आई वी टेस्ट का, ठीक है, तो उस टाइम पे आप क्या कोड करोगे, एच आई वी स्क्रीनिंग कोड, जो कि हमारा क्या है जेड इलेवन पॉइंट फोर, जो कि मैं आपको अभी बताया था गाइडलाइन में। ठीक है, अगली चीज़ है, अगर मान लो हमारा टेस्ट नेगेटिव आता है तो हम क्या कोड करते हैं काउंसलिंग के लिए, जेड सेवेंटी वन पॉइंट सेवन, ये भी मैंने अभी आपको बताया था। ठीक है गाइज, एक और चीज़ इसमें वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए नीचे लिखा हुआ है if patient return to be informed of H I V test and result is negative, उस टाइम पे हम क्या कोड करेंगे, हम कोड करेंगे जेड सेवेंटी वन पॉइंट सेवन ओनली। ठीक है, do not assign Z eleven point four H I V screening code, code to Z seventy one point seven if not done on a same day. कहने का मतलब ये है कि अगर सेम डे पे नहीं होगा तो आपको कौन सा कोड करना पड़ेगा, आपको कोड करना पड़ेगा जेड इलेवन पॉइंट फोर वाला कोड। ठीक है गाइज, आई होप आपको ये गाइडलाइन समझ में आई होंगी। ठीक है, और आपको समझ में आया होगा कि एच आई वी और aids में कौन-कौन सी गाइडलाइंस हैं और आपको क्या फॉलो करना है। आई होप आपको वीडियो भी समझ में आया होगा। ठीक है गाइज, अगली वीडियो में आपको सेप्सिस रिलेटेड गाइडलाइंस बताऊंगा कि कौन-कौन सी सेप्सिस रिलेटेड गाइडलाइंस हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। ठीक है, तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। If you like my video please hit the like button, share and subscribe to my channel for further videos related to cpcexam. Thank you guys.